हम तो कोठी नहीं पा सकते, हम तो कार नहीं चला सकते, हम तो मोटर साइकल नहीं चला सकते, तो उनके पास इतना पैसा आता कहां से है। सभी धान को खतम करने वाड़ी हैं, ये विवस्ता है पुंजी वादी, आम इसको नहीं मानते हैं राष्टरवादी है, लुटेरा वादी है, ये लूट करती है सारे संसादनों की, इसने सभी संसादनों के अपर कबजे कर रखे हैं, प्राइवेट लोगों के करा दिये हैं, अपनी के नम बिंदोली निकारता है, उन्चे जाती की महिला, उसका राष्टा जाम करके भजन गाती है, कहां के अज़ादी आई है, किसके अज़ादी आई है, नमश्कार, मैं पूजा, आप देख रहे हैं जनित आवाद, इस वक्त में मौजूद दिल्ली के जंतर मंतर, लगातार यहां पर अकधिकार की बात करने के लिए हमेशा ही लोग जुटते रहते हैं, लेकिन यह जो लोग आए है, यह अलग-अलग राजियों से आए हैं, और इनी से जानते हैं, क्या कुछ इनका विरोग परदर्शन है, क्या कुछ इनका यहां परदर्शन हो रहा है, तो क्या नाम है आपका, मिर नाम सोनुरा मैं मैं, और मैं गाहों का हर्याना से, कैथल से, कैथल से आए हैं, यहां क्यों आए हैं दिल्ली में, मैं यहां मा अपने हकों के आवाज उठाने के लिए और अपना हक मांगने के लिए हैं, जिस तरीके का हक मांगने आए हैं, मैं म जो हमारे मन्रेगा स्कीम के तहत मजदूर काम करते हैं उनकी कहीं मजदूरी टाइम पे नहीं मिलती मैं और उनकी मजदूरी दिलवाने के लिए हमें जगां जगां तक के खाने पड़ते हैं और परसासना हमारे को गुमरा करता है है और सबसे सबसे बड़ी प्रोब्लम है यह हमारी जो कि हमारा हमारे 11-3-2022 में मन्रेगा मजदूरों ने काम किया था तो आज लग तीसरे महने की पेमट है तो आप तक इन सरकार नहीं पेमट नहीं दी और जो मन्रेगा मजदूर है वह हमारे घर पे बैठ जाते हैं कि भी हम पास की पेममट करवा हूँ और जब हम प्रसासन के पास जाते हैं कि वह मारे मन्रेगा मुज़दूरों की पेमट करवा हूँ तो आगे से कहते हैं उनके पास क्या ठाहरा है कैं आपने त्वादा डाल यह मैं आपने मैं जो हैं डिमांड कर दी जाती है जी तो लेकिन वह किसी तरीक मैंने पूरा यूपके खिलाप करें तो मैंने कहीं डी करें मेंने वो कारवाई नहीं होने दी मैंने का armat आपने आपके लिए आवाज उठाते हैं और अपने लिए उठाते रहेंगे में मिश के लिए जो मैंने का नाम ही बोल देना चाहता हूं अब फियो है कैथल से हैं और बैठती शीमन में उनका नाम है प्रिंका मेम वह सभी से मिलकर के पैसे खाती है कि प्रिंग का शर्मा क्या कोस्ट पर है के पर टेनात है मेह मुझत सभी मज़डूरों से और गर में उन्से पैसा खाती है जो इसको ज़्यादा ज्यादा पैसा देता है मेह मंन को रिदए है मंटरेगा में जी मैं जी मैं यहाप कैसे दावे के साथ बिल्कुल कह सकता हूं मैं कभी Googlegres पर Google पर गूगल पर करवा रहे हैं और और कभी सिधा सर्याम ले रहे हैं मैं एक बात हूं यह सबूंठ है क्योंकि नेयाले सबूत मांगता जाता मैं एक मजदूर है 371 रुप्र हैं महीं हम तो पोठी नहीं पर सकते हम तो uh सबूद्र नहीं चला सकते तो उनके पास इतना पैसा मैं मैं आता कहां से है क्योंकि यह मनरेगा मजदूर के कहीं बठकाया जा रहा है और इसके अंदर बरस्टा चाहरा है परशाशन के पहुंचे हैं पत्र वगएरा दिये हैं यह लोग इन लोगों ने एक हजार प्या जोब कार्ड बनाने के लिए दिया है और मेट ने मांगा और उन मजदूरों ने आखिर में दुखियों के घृति दर्खास नहीं है मैट की और मेट को भी बलाया हमारे को भी बलाया और मेट ने के पुलिश के सामने यह मनने की पैसे दे दूँगा जो वीडियो कार्या लिया क्रमचारी है वो बिल्कूल करना मजदूरों को मेटों को बरिष्ट मनाते हैं भी तुम यह काम कर लो गरना बैठेंगे लगा लो और आप का नमारे को दे दियो कुछ इनको यह हमारे पास सबूत है और हमारे प्यास इन सबूतों को करना इन सबूतों किलाब हमने आवाज उठाई है लेकिन गुला ब्लोग है खेतांजिले में वहां क करमजीत को जो मनरे का मजदूर है मजदूर है उसने मजदूरों के बात उठाई वह आउंकर लेक垂 है मजदूरों को क्यों प्षा ने हैं और कैना रखैसरकारण नेfish काम नहीं नहीं दे 해 करने वाली को बोलती है वो मैडम बोलती है मैं तेरा पेसा जानती हूं क्या है तेरा पेसा एक महिला को पेसा जानती हूं तेरा तको महिलाय करमजीग के लिए याल करमजीग को लेख दिया ही वी एक बेड़ी पिओ भी प्युजिव खबर सारी कर ली तो गंदी लगाई ओरत है तेरे के नम अच्छे नेचर नहीं है आपने करम मार्च कि एक महिला के जो सरकार जो किया है बेटी विचाओ बेटी विचाओ सबस्का विकास को एक महिला को तेरी हमने को ख़ोज ख़बर ले ली तो क्या है हम तो चानते हैं तो अच्छी और नहीं है यह सबढ़ा है यह जाते हैं कोई कारवाई नहीं होती है वहां के बिधायक है इस पर सिंग पर ने वो सब्सक्राइब करती है दुबारा नरेंदर सिंग आ गया वहां उसने भी कोमेंट करें हैं उसने भी लेकिन कोई सुनाएं नहीं हुरी है आज सरकार राष्टरबाद की बात करती है दस रवे का जंडा पचास रवे का जंडा यह मलोगों के मकानों पे लगाएगी और मन्रेगा का पैसा काट दिया मन्रेगा के मजदुरों को कामनी देती है यह जो भजूल खर्ची है सारे कि सारी तीस क्रोड़ परिवार हैं दस इसकी विवस्ता से पैर नहीं करते हैं जो मजदूरों को मारने वाली है मजदूरों को जन विरोधी है मजदूरों के हागों को छिनने वाली है सभी धान को खतम करने वाली है यह विवस्ता है पुंजी वादी आम इसको नहीं मानते हैं राष्टरबाद यह लुटेरा वादी इसने सबी संसाथनों के लड़के आतीर प्राइवेट लोगों सब्सक्राइबर करने आदी आप बुद्द नोगरी करते सालना के भारेज़ा है तो हम मनरेगा के कोई काम करका इतने वो खुशनी होते हैं ठीक है जरूरत है पैसे की जरूरत है काम करते हैं उनके बच्चें मेरे सिस्टम दूसरा है मेरा मेरा फिश्टम दूसरा है में करक्रेसी था बच्चों कи बदाया है बच्चे का नाम इंजिनिर बनाए हैं आज वो काम करें लेकिन में फिर वी 24 घंटे मज़ूर में रहता हूं में 32 साल से मज़ूरों सा जुड़ा हूं अबने कहा 50 रुपे का डंडा और जंडा तो अजादी का अमरीत मोहतसब बनाया जा रहा है मोधी जी ने खुद अपनी जो है वहां पर अकाउंट पे पिच्चर जो है बदल दिया है तिरंगा लगा दिया है तो देश की शान है अजादी का मोसब एक दलित लड़का घोड़ रास्ता जाम करके भजन घातिया कहां के अजादी आये किसका अजादी आये उनके किलाब क्या करवाई करिया जाकार ने एक और भार्त के नागरीं की भूड़ चड़ी निकल रही है उसमें इस कि धर्वादी महिलों ने राश्ता रोक के बजन करने लगे उसकि वहां किना सारा का सारा पुंजी पत्यों का मौत सब्सक्राइए तो राश्टी पती जी आदिवासी समास से आती है देखिए यह सभी दान की देन है यदि यह सभी दान देश के अंदर पुंजी बाद ने वादा करें था हम भाई चारा और बराबरी अम यह देंगे लेकिन यह पुंजी पती वरक का यह का नाम नकली चेरा है सारा का सारा इसका कानाम रूप दूसरा है मारने वाड़ा और दिखाने वाड़ा इसके कानाम हाथ दूसरे है इस पुंजी बादी विस्ता के इस मोजुदा सरकारां के चैसरकार कांगर्स हो चै कोई भी हो यह कानाम जो ड्राश्टरपत हमारी हम आज यह आदिवासी बनी है इसका लगा है हमारी नई यह कौन पार लखाएगा इतना इनका यह ना होता और किसी विदाय किसी आदिवासी को राश्टरपती ना विलाएं मालें के आथ में नहुता इनके तो हाथ में ना कर दिया दोजार पका कर लिया ना आज देश के लोगां की राजनेतिक समझ कहां है जा लेकिन मेरे बच्चे दो शड़ रहे हैं मेरे बच्चे बीमारी से मर रहे हैं मेरे बच्चे के पास तो कहना मकान नहीं है रोजगार नहीं है में ऐसे प्रतानमंति क्या करूं में मेरे जिंदगी में आज तक भी जो कहते हैं ना पिचेतर साल अब अजादी असली अजादी आम रित्मोस सब क्या बसों में आज से 15 साल लोग पहले का नम मांगते थे ग्रीव लोग और आज भी मांगते हैं क्या परिवर्तन लाए क्या हम परिवर्तन ला दिया आज भी लोग क्या हम लोग आज भी क्यादा में अग्रेस काम यजव ऊद्रिय की मैं गध्युक्त में ख़र आ दियो है यह कहा है विकास के नाम पर जूट बोला जा रहा हम मोदीजी रात को प्लैनिंग बनाते हैं अ आके रात को प्लाइनिंग मनाते हैं और दिन में कुछ और बोल जाते हैं लेकिन आप की लोगों का टैक्स लेकिन आगर हम लोग तैक्स देते हैं तो वह नुद घ्रान जोनव नहीं मिलता सरकार का भीं शूत ऑख कार अज भी मैं मौन कहीं गाउं कई गाउंग कहीं गाउं के अंदर जाते हैं तो लो वह लो लो ग्रीवादमिया च्रे पता क्या क्या कहते हैं मारा राचनकार्ट कृच बन वजो सब्रक्षा मंघते हैं और जिसके मैं जिसके बडिन पडियों होती है इसको रासन मिलता है और जो गरीम आडमецार का हा उसके ढरासन कार्ट बनायों और जिस का जो गृता में रखा व्ड़ा बना रहें वो कहते हैं तुम्हारे को राश्ण नियुक्त तुम तो में whats हाँ गरीबों को मैं यह बोलते हैं कि आप लोग तो अमीर आदमी हो और जो अमीर आदमी है उनको बोलते हैं यह गरीब आदमी है तो यह कहां का इंसाफ है मैं और अगर हम दफ्तर में भी कोई काम लेने के लिए जाते है ना तो यह उनको यह का जाता है कि इस बंदे को दबा करते हैं बत्मीजी करते हैं अभी पिछली 12 तरीकों मैं गया उनुंकि यहोसकता में बीडियो नुट कारीया ले गया था जो जैए फें पंचाय सेक्ट्रीटैंट और मेड़ थे उन्होंने मेरे को मारने की और पीटने की कोशिस करी यह हाल है मजदूर का यह मजदूर का हाल है तो देखिए आपने किस तरीके से दुविदा है कितनी बड़ी समस्या है कि ऐसे मजदूरों के साथ मार पीट हाता पाई हो जाती है और जो गरीबों के हक अदिकार की बात करते हैं, मजदूरों के हक अदिकार की बात करते हैं, तो उस महिला पर इस तरीके के लांचल लगा दिये जाते हैं, कि वो किस तरीके का पेशा करते हैं, सोचिए, इसके तहत भी कानून है, क्योंकि किसी पर इस तरीके के लांचल लगा सोचिए आज मजदूर जो लोग है वो आज आखों में आसू लिये यहाँ पर रोडों पर सड़कों पर उतर रहे हैं और आखों में आसू है इनके जिस तरीके की काम है इनका उस तरीके की इनको मजदूरी नहीं दी जाती है लगातार इनकी जो हग अधिकार की बांग है लगातार यहां पर राजिस्थान राज्ये से आए हैं लगातार यहां पर हर्यारा राज्यों से जो लोग हैं यहां पर आए हैं तो अभी हमने सबी से बात की यहां पर मैं अगर आपको बता दू तो पुरूशी ही नहीं है यहां जो अपने पूरे पूरे भी का और लेटिकार के लिए अज लोगों को लड़ना पड़ रहा है सोची अपनी ही मजदूरी की जो कीमत है उसके लिए इन्हें रोडों पर आकर मांग करनी पड़ रही है उसके लिए इन्हें भीत मांगनी पड़ रही है अपने ही काम और अपनी ही सेलरी के लिए अपनी ही तंखा के लिए इन्हें भीत मांगनी पड़ रही है सरकार के आगे हाग खेला कर ये लोग इसी तरीके की मांग कर रहे हैं कि हमें कुछ नहीं चाहिए हमें सिर्फ और सिर्फ हमारी मजदूरी जितनी बंती है परडे का 800 रुपे मिल जाए जो 104 रुपे दिया जाता ह है उसमें भी सोची काट दिया जाता है और उस पर भी इनको कोई छुटी जो है मन्रेगा के तहत नहीं दी जाती है सबसे ज़्यादा इनका काम इस तरीके का है कि आप अंदाजा नहीं लगा सकते इनके बच्चे रोडों पर होते हैं आपने देखा हुआ कि इतने मजदूर को सोचना नहीं चाहिए क्या सरकार को यह सब नहीं दिखता है कि यह लोग रोडों पर क्यों उत्रे हुए हैं इसी के साथ देखते रहे हैं जनित अवाज मेरे सयोगी धर्मेन के साथ में पूजा जंतरमंतर दिली